इस बार दिवाली पर बॉलीवुड में गजब की पार्टियाँ रही। बहुत सालों बाद अमिताभ बच्चन के घर पर भी पार्टी हुई। इस पार्टी में बॉलीवुड इंडस्ट्री का हर बड़ा शख्स मौजूद था, लेकिन खुद पार्टी की होस्ट अपने घर के अंदर पार्टी में नहीं थी, बल्कि वो तो घर के बाहर थी, वीडियोग्राफर्स पर चिल्ला रही थी। जी हाँ, दिवाली के इस मौके पर जहाँ हम देख रहे हैं कि सेलिब्रिटीज़ अपने वीडियोग्राफर्स जिनसे वो रोज़ मिलते हैं, रोज़ ये वीडियोग्राफर्स उनके लिए वीडियोस लेने जाते हैं, तो उन्हें मिठाइयाँ बांट रहे हैं। शिल्पा शेट्टी ने ये किया, उर्फी जावेद जो अभी-अभी स्टार बनी है वो भी मिठाइयाँ बांट रही है। लेकिन Jaya बच्चन ने दिवाली के दिन जो तमाशा वीडियोग्राफर्स के साथ किया है उसकी चर्चा सभी तरफ है।
ठीक है बाहेर बंद करा बंद करा।
और लोगों ने Jaya बच्चन की हरकत को देखकर कह दिया है कि ये तो रानू मंडल से भी खराब औरत है। जी हाँ, Jaya बच्चन के लिए ऐसी टिप्पणी की गई। मुंबई में Jaya बच्चन के जलसा पर ये पार्टी रखी गई। इस दौरान कुछ वीडियोग्राफर्स वहां पर पहुंचे। जाहिर सी बात है सेलिब्रिटीज आने वाले हैं और बच्चन खानदान में सिर्फ Jaya जी ही नहीं, बिग बी है, ऐश्वर्या है और अभिषेक है, उनके लिए भी मीडिया वहां पर पहुंचा था। लेकिन Jaya बच्चन बाहर आ गई और मीडिया को भगाने लगी। वो सड़क पर आकर मीडिया वालों को जाने के लिए कहने लगी और उन्हें घुसपैठ तक कह दिया।
ठीक है बाहेर बंद करा बंद करा।
इससे पहले Jaya बच्चन ने मीडिया वालों को घटिया काम करने वाला कहा था और एक मीडिया पर्सन को ये भी कहा था कि मैं चाहती हूँ कि तुम दोगुना गिरो। और अब Jaya बच्चन घर के बाहर आकर ऐसी चिल्लाती हुई नजर आई। हमने इस तरह के सीन्स ऐसी जगहों पर देखे हैं जहां पर बहुत ज़्यादा इलिटरेट लोग रहते हैं, जहां पर लड़ाई झगड़े ज़्यादा होते हैं। मुंबई के वन ऑफ द एक्सपेंसिव बंगलों के बाहर जब ये सब हुआ तो फिर चर्चा तो होनी ही थी। लोगों का कहना है कि Jaya बच्चन को इस उम्र में इस तरह की हरकत शोभा नहीं देती है। उन्हें अगर ये पसंद नहीं है पापराजी का कल्चर तो उन्होंने अपनी बात कह दी है, या फिर वो उन्हें इग्नोर करे या हैंडल करना सीख ले या चुप रहे, लेकिन खुद उनके पीछे भाग रही है सड़क पर, ये लोगों को बहुत अजीब लगा। इसीलिए सोशल मीडिया पर लोगों ने Jaya बच्चन को ट्रोल कर दिया। एक यूजर ने कहा, ये 40 साल से इंडस्ट्री में है और अगर फिर भी इसे पता नहीं कि पापराजी कल्चर को कैसे हैंडल किया जाए तो फिर रानू मंडल से भी खराब औरत है ये, इसे रिस्पेक्ट देने की जरूरत नहीं है। किसी ने कहा ये बुढ़िया सठिया गई है, तो किसी ने कहा रोज का है इसका। इनके पति के पास सिक्सटीज और सेवेंटीज में एंग्री यंग मैन का खिताब था, लेकिन ये लेडी इस उम्र में एंग्री, इरिटेटेड और फ्रस्ट्रेटिंग है। वहीं एक यूजर ने कहा कि क्या जरूरत है इतना चिल्लाने की, इतना रूड होने की जरूरत नहीं है, ये लोग अपना काम कर रहे हैं और दो पैसे बना भी लेते हैं तो प्रॉब्लम क्या है। Jaya बच्चन के इस बिहेवियर को लोगों ने बहुत सिरे से नकारा है और भारी तरीके से क्रिटिसाइज किया है। आपका क्या कहना है इस पूरे इंसिडेंट पर? कमेंट सेक्शन में अपनी राय जरूर शेयर करिए।